नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Lalit jyotish samadhan में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे hanuman janjira mantra के बारे में। इस मंत्र को हमने पहले भी बोलकर दिखाया है और अनेक भाई बहनों को इसका लाभ मिला है। आज के वीडियो में हम ये जानेंगे कि आप कब-कब इसका प्रयोग कर सकते हैं और क्या-क्या विधि इसमें प्रयोग की जा सकती है। इन दोनों बातों के बारे में आज के वीडियो में हम जानेंगे। देखिए दोस्तों, मान लीजिए आपके घर में अचानक किसी को भूत प्रेत की हाजिरी आ गई। ऐसे में हनुमान जी का जंजीरा मंत्र बहुत ही अच्छा काम करता है, तुरंत हाजिरी को शांत कर देता है। या ऐसे भाई बहन जिनको समस्या तो है लेकिन किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं दिखती, ऐसे में ये मंत्र तुरंत हाजिरी को ऊपर उठा देता है। तो ये जो मंत्र है दोनों प्रकार से काम करता है। आपके घर में किसी को तरह-तरह की बीमारियां लग रही हैं, लेकिन होता क्या है, उसको किसी प्रकार से समस्या का पता ही नहीं लग रहा कि मुझे हो क्या गया है। ऐसे में ये मंत्र आपकी जो बीमारी है उसे ऊपर ले आएगा और ये बता देगा कि आपको आखिर क्या दिक्कत हो गई है। दो बातें हुई। तीसरी बात ये हुई, आप जगह-जगह जा रहे हैं, जगह-जगह किसी के धाम में गए, जगह-जगह किसी भगत के पास गए, कुछ समय आपकी समस्या ठीक रही, फिर आपको तो वही दिक्कत। अब व्यक्ति परेशान हो जाता है कि आखिर मैं कितनी बार तो फीस दूं, कितनी बार आना जाना करूं, कितनी बार हाजिरी लगाऊं। एक तो उसकी समस्या पहले से ही थी, ऊपर से ये हाजिरी लगाना या बार-बार जाना या कोई ना कोई समस्या उसे ऐसा घेर लेती है कि उसका मन ही उचट जाता है, उच्चाटन हो जाता है उसका। तो ऐसे में जो hanuman janjira mantra है वो बहुत ही पावरफुल तरीके से काम करता है और जो मैं विधि बताऊंगा वो आपने कर ली तो बस कहीं जाने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। और क्या काम करता है hanuman janjira mantra? आप डेली रूटीन में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। बहुत से भाई बहन बोलते हैं कि उग्र मंत्र है, ऐसा नहीं करना चाहिए, वैसा नहीं करना चाहिए। अरे देवी देवता को आप किसी भी प्रकार से बुलाइए, किसी भी नाम से बुलाइए, वो आपको कभी कोई बुरा फल नहीं देने वाले। इतनी बात आप समझ लो बहुत अच्छे से, ठीक है। विधियां जो रहेंगी वो साधारण रहेगी, कोई भी तामसिक विधि नहीं रहेगी। जब आप इस मंत्र का प्रयोग करेंगे तो एक बात बहुत ध्यान से सुने कि किसी भी प्रकार के तामसिक भोजन का प्रयोग आपको नहीं करना। मेरी बहुत से भाई बहनों से बात होती है, वो तामसिक भोजन का प्रयोग करते हैं।
मेरा उन सभी से एक प्रश्न है कि अगर आपके जीवन में इतनी बड़ी कोई समस्या आ गई है तो आप क्यों इस तरह के भोजन को नहीं छोड़ पा रहे, जिसकी वजह से तरह तरह की नेगेटिव एनर्जी आपके शरीर में आ जाती है, आपके घर में आ जाती है, आपके परिवार के लोगों में आ जाती है। तो आप सभी भाई बहनों से रिक्वेस्ट है कि इस तरह की चीज़ों को तो आप पूर्ण रूप से त्याग दें तो आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। ठीक है। और किसी प्रकार का कोई मन में भावना लाएं कि कुछ गलती हो गई तो क्या हो जाएगा, अरे उग्र मंत्र है तो ऐसा क्या हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। ये इतना अच्छा मंत्र है कि मन से करो तो मात्र एक माला में, मात्र एक माला में ही सिद्ध हो जाता है। माला कौन सी? रुद्राक्ष की। रुद्राक्ष की माला नहीं है, एक घंटा टाइम लगा के जाप कर लेना और फिर अपने लिए इसको प्रयोग करके देखना, निश्चित तौर पर आपको बहुत ही अच्छे लाभ मिलेंगे ही मिलेंगे। इस मंत्र का प्रयोग ना आप सिर्फ अपने लिए कर सकते हैं, बल्कि आप अप, अपने परिवार के सभी सदस्यों के लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं। कितनी अच्छी बात है। परिवार के सदस्यों को छोड़िए, आपको जिसके लिए भी इसका प्रयोग करना हो उसके लिए आप प्रयोग कर सकते हैं। हनुमान बाबा का नाम ध्यान करके बस एक हाजिरी लगा देना कि हे प्रभु, जिस व्यक्ति को दिक्कत है उसकी समस्या का समाधान करें, और फिर देखना चमत्कार कैसे होता है। और किस काम में आता है? भय लगता है, नींद नहीं आती, अनजान भय बना रहता है, लगता है अरे कोई पीछे तो ना खड़ा हो, अरे कोई दिक्कत ना हो जाए, अरे कोई अनजान भय बना हुआ है। इस तरह के भय का सर्वनाश करता है hanuman janjira mantra. एक बार बोल के दिखा देता हूं आपको, बहुत ही अच्छा मंत्र है। ओम हनुमान पहलवान पहलवान बरस बारह का जवान, हाथ में लड्डू मुख में पान, खेल खेल गढ़ लंका के चौगान, अंजनी का पूत राम का दूत, छिन में खीलो नौ खंड का भूत, जाग जाग हनुमान हुंकाला तातिल्लो हल लंकाला, शीश जटा डगनेरू उमर गाजे वज्र की कोटरी ब्रज का ताला, आगे अर्जुन पीछे भीम चोर अनार चंपे ने शीण, अजरा झरे भरिया भरे ई गढ़ पिंड की रक्षा राजा रामचंद्र जी लक्ष्मण कुंवर हनुमान करे। जय जय श्री राम। तो ये मंत्र है। एक बात और, मंत्र का जो भाव होता है ना दोस्तों, वो बहुत मायने रखता है। आप किस भाव से पढ़ रहे हैं? आप चाहते हैं कि सामने वाले व्यक्ति की नकारात्मक ऊर्जा का नाश हो जाए, आप चाहते हैं कि आपके घर में सुख शांति बनी रहे, तो जो भाव होता है मन का, उसका बहुत ही अधिक महत्व होता है। अब हम बात करते हैं कि विधि क्या करें। छोटी छोटी विधियों से चलेंगे हम, जो कोई भी व्यक्ति आसानी से अपने घर में कर ले जब कोई दिक्कत हो जाए। सुनिए, <clears throat> कपूर और लौंग, इस मंत्र को बोलकर, या मैंने इसके लिए वीडियो बनाया हुआ है, 108 बार बोलकर इस मंत्र को दिखाया हुआ, हुआ है। उस मंत्र को चलाकर या स्वयं बोलकर रोगी के शरीर पे से एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज मतलब होता है घड़ी की विपरीत दिशा में, अगर किसी महिला के साथ ये प्रयोग कर रहे हैं तो उसके बाल खुले होने चाहिए, ये प्रयोग कर देना, 7 बार या 21 बार घुमाकर जला देना, उसको तुरंत प्रभाव मिलेगा। इसके बाद कपूर और लौंग, लौंग कितनी, 7 जोड़े या 21 जोड़े, उतार के जला देना, तुरंत लाभ मिलेगा ही मिलेगा। इसके बाद और क्या प्रयोग कर सकते हैं, जायफल का प्रयोग कर सकते हैं। जायफल कितने लेंगे आप, 3 जायफल, ठीक है। अगर इमरजेंसी में आपको ये ध्यान नहीं रहे कि मैं कितने जायफल लेने हैं, कितने जायफल बताए गए थे, तो जितने जायफल आपको मिले उतने जायफल आप ले लेना। लेके प्रयोग वही रहेगा, एंटी क्लॉकवाइज हनुमान जी के नाम से 7 बार या 21 बार आपको उतार कर जला देना है, तुरंत आपको लाभ मिलेगा ही मिलेगा। अब इससे भी बड़ा प्रयोग थोड़ा सा बताता हूं मैं। एक नारियल ले लेना, सूखे वाला गोला आता है, ठीक है, कोई लोग इसे खोपरा भी बोलते हैं। इसको लेके इसके अंदर आप हवन सामग्री भर लेना, जैसी मर्जी भर लेना, थोड़ी सुगंधित होनी चाहिए, थोड़ा देसी घी मिला लेना। रोगी के शरीर पे से 7 बार इसे उल्टा उतार लेना या 21 बार उतारना और जला देना। देखना कैसे जादू की तरह आपको प्रभाव देखने को मिलते हैं। अब बात आती है कि अरे घर में कभी-कभी ऐसी समस्या हो जाती है कि दिमाग बिल्कुल काम नहीं करता। अब ये काम ना करे तो क्या करें, घर में आपके धूप बत्ती या अगरबत्ती जरूर होती होगी, ऐसी मैं सभी भाई बहनों से आशा करता हूं। तो ऐसे में 2 अगरबत्ती या धूप बत्ती रोगी के सर पे से 7 बार उतार कर इसे जला दो या 21 बार उतार के जला दो, और हनुमान बाबा से प्रार्थना करो कि हे बाबा, जो भी दिक्कत है आपको समर्पित, मेरा कल्याण करो, मुझे रास्ता दिखाओ, मेरी बाधा का नाश करो, मेरे भय का नाश करो। देखिए कैसे हनुमान जी महाराज की कृपा आपके ऊपर बरसेगी और हनुमान जी महाराज आपके ऊपर कृपा करेंगे। और जब आपको आराम मिल जाए तो अपनी इच्छा अनुसार क्या करना, आप हनुमान जी के नाम से प्रसाद चढ़ा देना, किसी असहाय व्यक्ति की मदद कर देना, किसी भूखे व्यक्ति को खाना खिला देना। अब इसमें कंजूसी मत करना। अगर आपका किसी जगह पे जाने का खर्चा 1000 रुपये लगता है तो कहीं 10-20 रुपए का दान मत करके आ जाना। अरे अपनी इच्छा अनुसार अपना कुछ दिल बड़ा करके किसी व्यक्ति की कुछ हेल्प करना, ताकि हनुमान बाबा भी देखे कि आदमी अच्छा है और आपके आगे के रास्ते खुलते हुए चले जाएं। तो दोस्तों आज मैंने hanuman janjira के माध्यम से आप सभी भाई बहनों को कुछ सलाह देने का प्रयास किया। आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दें और भाई बहनों तक पहुंचाएं ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे इसी तरह की जानकारी के साथ अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री राम।